Strategy is the biggest difference between hard work and smart work. करती हैं, वो इसके बारे में क्या कहती हैं, पता है, वो ये कहती हैं कि इंडिया में youth की कमी नहीं है, लेकिन skillful, smart, employable youth की बहुत कमी है, और जो youth skillful है और smart है, उसके लिए job की कमी नहीं है, अब इसको थोड़ा मैं story के थूरू समझाने कोशिश करता हूँ, ध्यान से समझेगा जिससे आपको जादा समझ में आएगा, एक बार तो दोस्त थे, एक का नाम था सतीश, दूसरे का नाम था महेश, दोनों ने schooling, college, सब साथ में पुरा किया, मज़ेगी बात ये थी, उनकी same ही company में job लग दे, दोनों ने बहुत hard work किया, पूरे साल बर, साल बर बाद उनका promotion ह होना था, तो जिस दिन promotion था, उस दिन boss आये, उन्होंने सतीश को promotion letter देते हुए कहा, कि सतीश, तुमारा promotion होता है, तो महेश ने पूचा कि सर मेरा, तो boss ने का कि महेश, I'm sorry, तुम्हें promotion नहीं मिल पाएगा, इस साल तो कम से कम नहीं मिल पाएगा, work hard, तो ऐसा करके boss अपने buttering से promotion होता है, जरूर सतीश ने buttering कियो, कि boss की, और उसको गुसा आ गया, उसने सुचा मैं कल से नहीं आओगा, वो boss के cabin में कया, और boss को बोलता है कि boss हमें कल से तो नहीं आओगा, I'm so sorry, तो boss ने कहा कि क्यों नहीं आओगा, तो वो कहता है कि boss मैंने बहुत hard work किया पूरे सा smart है, महेश से smart है, अब इस चीज को prove कैसे करें, अब boss ने लगाया दिमाग, इसलिए तो वो boss है, boss ने महेश से कहा कि तुम्हें काम करो, मैं तुम्हें एक task देता हूँ, अगर वो task तुम्हें कर लिया, तो मैं तुम्हें सतीश से जादा salary दूँगा और promotion अलग से, तो गाया, वो अब गया, वो मजेके बहाँ में सीर्प एक आदमी बेशता है, तो फिर boss ने गा इनका महेश एक और काम करो, अब बहँ जाकर करो कि वो कितने रुपए कि चलो में आम बेशता है, वो गया, वापस आया, वापस आके बोलता है किो 50 रुपए कि आम बेशता है अब बोस ने कहा का महेश मैं सेम चीज अब मैं सतीश से करवाता हूँ तुम ध्यान से देखना है उन्होंने सतीश को बोलता है कि सतीश एक काम करो इस इलाके में जो आम बेजता है उसकी खबर लेकिया हो कि कौन आम बेजता है सतीश गया मार्केट में और वापस आया आदे घंटे था और सतीश ने जो कहा महेश उसको देखता रहे गया सतीश ने कहां बोस यहां पे आम सरF에 अगर हमने 40 रुपे किलो में वो 60-70 किलो आम बेज दिये और हमने अगर 50 रुपे किलो में उससे सेल कीया तो मैं बहुत profit होगा और आगे आने वाले समय में हम लोग आम में भी अपना हाथ आजमा सकते हैं आम के business में भी अब आप समझेए कि सतीश और महेश में क्या फरक था आप समझ पा रहे हैं कि स्मार्टनेस और स्किल का क्या मतलब होता है आज का यूथ इस फिलोसफी पे जीता है कि इतने में इतना इच मिलेगा जब आप ये सोचते हो कि इतने में इतना इच मिलेगा हमें इतना इच काम कर तो आपने promotion की आस पाल ही क्यों रखी है और इस mentality के साथ आगे भी कहीं अच्छी job नहीं मिलने वाली आप जिस भी company में काम करते हो या फिर आप किसी company में काम करने जाओ तो एक बात याद रखना अगर वो आपको 100 रुपे देते हैं तो आप उसे 50 रुपे का ही काम करके मत दो उसे 200 रुपे का काम करके दो expectation से जादा उन्हें अपना आदी बनाओ उनकी responsibilities उठाओ उन्हें हद से जादा काम करके दिखाओ तब मैं आपको guarantee लेता हूं कि future में आपको ना तो कभी job की problem होगी ना ही promotion की यही सबसे अच्छा तरीका है